कि एगाई असलालेकूम आया होब लोग ठीक होंगे उमीद करती हूं और मैं भी ठीक हूं तो मेरा व्लोग स्टार्ट हो गया है और मैंने अभी एक व्लोग यहीं एंड किया है क्यों दो दिन से चला आ रहा था और यह बनाई वह मैकप का और सब चीज का मैंने इसमें दिखा होगी और मैं अभी पालक पनीर बनाने जारे हूं तो इसकी रेसिटी आप रोगों के सब्सक्राइब करूंगी तो वही मैं जारीक करने के लिए चलो मैं दिखाती हूं मैं क्या-क्या बना रही हूं तो इसमें टाइम लगेगा भी तो मैंने यहां पालक को दो लिया है वह पानी की जाए तो पालक दोलिया है मैंने और यहां मैंने मिर्चे और लसन ले लिए क्योंकि उबाल ले रखूंगी तो इसी में डाल दूंगी क्योंकि इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है और मैं ऐसा ज्यादा अफाल तो कवो नहीं रहांगी हलका सा वही ज्यादा ताम आलू लेती बनाईए अभी गरम हो रहा है मेरा हाथ भी जल गया है अभी बनाईए और अभी मुझे कहीं जाना है किसी को देखने तो बस अपना वही काम कर रहे हैं चलो पालक मैं दिखा दिया अगर मेरा यह मैं फोन को लगाती इस टैंड पे और उसके बाद मैं होंगी त सब्सक्राइब के लिए और यह पानी खुद भी छोड़ता है पालक तो इसलिए पालक पानी कम डालना चाहिए तो मैंने एक प्याली पानी डाल दिया है स्वे नमक डाल दिया है ताकि अच्छे से यह उबल जा और नमक इसके अंदर भी बैट जाए तो यहां मैंने तेज सबका जाएं ताकि ताकि का तेस्ट बहुत अच्य आई और यह जादा ताम जहां भी नहीं ही होता इसे यह बैट और लो गटाल धीग मिरल लिग कि ऐसके ट्रेके था इह तो अच्छया आए यहां बार और चमस जीरा बर कर दाल लिया है तो यहां जाथा लाइए पाना नहीं पीछड़ा नहीं पीछगगाया है यहां अब तरह के खंग साथ इसमें नहीं लड़ा है यहां मैं अपना पलग सादर वह दाल दिया है यह देखी इस तरीके से और इसकी बहुत अच्छी खुश्वू आ रही है और इसमें जादा महनत भी नहीं लगता है बहुत आसानी से बन जाता है थोड़ा सा नमक डालूँगे क्योंकि पहले भी नमक डाल चुकी थी मैं और एक मिनट के लिए ही पकाऊंगे जादा नहीं प पनीर को कभी भी पकाना नहीं चाहिए कि पनीर खुदी इतना सोफ होता है तो उसका घुलने का अग्दम से डर होता है और यहां देखी पक चुका है उसने तेल चोड़ दिया है तो मैं साथ में ही अपना कोई भी बरतन लेती हूं पोरन ही इसको निकाल के रग देती हूं और मैं इसमें लगाऊंगे बंगार तो मैंने लसन को काटके रख लिया था पहले छोटे चोटे पीस में और तेल डाल दिया है यह देखी इस तरीके से इसकी बहुत अच्छे आती है आप हमेशा इसका ही बंगार लगाया करो बहुत अच्छा टेस्ट आता है यहां मैंने अपना जो लसन का बंगार लगाया है कि देखने में लगा रहा है और इसमेल भी बहुत अच्छी आरी है इसकी यह बनके तयार हो चुता है में तो अलग सा लगता है उससे टेस्ट बहुत अच्छा लगता है और यहां सबजी काट रहे हैं हम लोग तो क्या है यह बीन्स की फ़ली है तो कट चुकी है मैं भी लेकर आई थी यह ने बताया था कहीं जा रही हूं और सारा कमरा इसलिए फैलावार क्योंकि मुझे इसको कल शादी में जाना तो उसकी वज़ा से उसने कपड़े निकाल रखे हैं और कुछ कपड़े भी पानी में अब हो रखे हैं ब्लैक कलर के ब्लैक सैंपू में तो मुझे भी निकालना है और सब्जी भी कट चुकिये करीब करीब तो थोड़ी सी रह गई है तो अभी उसका भी फराई करके रख दूंगी वह बीन्स मैंने इसलिए ले लिया था एक्जुस फैंजला बीन्स मैंने इसल अरे नहीं चाओमीन क्या करते हो नहीं हां चाओमीन ही बोलते हैं कच्छी चाओमीन मगर मुझे बनाने बीन्स डाल के उसमें जो भी घर में सबजी होगी ना मैं सब डाल दूंगी क्योंकि बहुत टेस्टी लगती पिछली बार बनाई थी तो ऐसे ही खतम हो गई थी और अ पर मेथी अलो तो बनाई लिये थे उसके बाद मेथी आलो से खाना खाया और घी बाट कर गा वर अशिटे मेथी आलो बहुत अच्छा लगा तो बहुत तेस्टी और ना उसमें बिल्कुल भी कड़वाड लगी क्योंकि मैंने मलाय डालके बनाई थी अगर मलाय डालके बनाऊंगे तो बिल्कुल कड़वी नहीं लगती है तो बस अब मैं यहां से साफ करूंगी सफाई उगरा सब्ज सब्जी कड़ यह काकर belangी करी लिगी सब्सक्राइब पाइदा होता है अलु अलो मेति बिनों नहीं काटी थी और अभी मैं ईशल के Means यह बनाई गीक बनाउंगी आक पनीर, साही पनीर उसे यही पसंद है तो अभी मैं थोड़ी देर में बनाऊंगी तो उस वाली रेसीपव तो मैं अगली वाली वीडियो में दिखाऊंगी क्योंकि अभी नहीं बन पायगा ये तो अभी मैं कपड़े दोने जा रही हूं पहले तो मैं यहां से यह उठा के रख देती हूँ सब्जी कट गई है हस्बन जी ने हमारे सुभ़र जी ने हमारे सब्जी काड दी है शुक्रिया जी और इनको मैं फ्राइ हो बहुत मुझे फाज़ा होता है इसे कि फोराय करकेक कहीं जल्दी जाना हो जल्दी बन जाए सब्जी जल्दी करना ननी है कर भाभी आएंगें फिरल से आज आएंधी तो खाना आपको दिखाते हूँ आपको दिखाते हो आपको क्या है मेरे पास जल जलाई देती हूँ यह देखिए जलगे लाइट तो कैसा लगा है उन्नत अंधिरा-थेरा लगा था इधर से यह देखिए कैसा लगा पीछे कपड़े टकरें मौन इसके कपड़े लाइत ना तंग करता है उसके कमरे की हालत मैं आपको पहले एक बार दिखाती है यह एक तक्या यह अल्ला यह टीशेट है वह टावल पड़ा हुआ है कमल के नीचे एक देखें पैंट देखें कुर्सी पर उसको बिल्कुल भी य करती है सारा दिन लगी रहती है कि थोड़ा बहुत नंकी कर दू मगर नहीं बास बहुत परिशान कर रखा उसने मुझे और मैं आपको दिखा दू कलर यह इसमें बहुत गंदा वाला कलर आ रहा है ऐसा लगा ब्लू-ब्लू सा मगर यह वाला जो होता है ना सी ग्रीन कलर व पल्ला है इसको देखिए इसको देखके बिल्कुल भी ऐसा नहीं लग रहा है कि यह आउट फैशन है तो इसलिए यह बहुत अच्छा लग रहा है इसके कलर जो है इसमें कड़ाई के वह भी बहुत अच्छे लग रहे हैं इसलिए इसका मेरा एक अच्छा सूट बन उसके बाद मैं इसको पहले पूरा तयार करके सिल्के उसके बार ड्रैकलिन कराऊंगी क्योंकि थोड़ा थोड़ा सा लग राइस में मुझे रखी है ना पूर टाइम से तो इसका बहुत प्यारा वाला सूट बनाऊंगी उसके बाद मैं आप लोगों किशा शेयर करूंगी फिर बताईएगा कि कैसा लगा है मेरा सूट दस बज़ रहे हैं पूरे इस टाइम रात के यह नहीं दिन के रात के की रात कही खाना वरा रही थी अभी मैं खाना क्या हो तो मैं असी तयार कर रही थी सुबा के लिए नास्ते के लिए पालत पनीर तो मैं थी आलू खाई लि झाल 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 झाल